नमस्कार, इस चैनल में आप सभी व्यूअर्स को बहुत बहुत स्वागत है। आज इस वीडियो में रीज़निंग के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे जो अपकमिंग Compititive Exams के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और वीडियो को ध्यान से देखिएगा ताकि इस टाइप के क्वेश्चंस को समझने में आपको कोई दिक्कत ना हो। तो चलिए शुरू करते देखिए, यहाँ पर तीन फिगर है। लास्ट फिगर के लेफ्ट साइड में देखिए क्वेश्चन मार्क, तो ये क्वेश्चन मार्क की जगह कौन सा नंबर आएगा। इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए सबसे पहले हम फर्स्ट फिगर को सॉल्व करेंगे। फर्स्ट फिगर में यहाँ पर देखिए सिक्सटीन है, राइट साइड में देखिए ऊपर में सिक्स है, नीचे देखिए टू है। तो इन नंबर्स के अंदर रिलेशन क्या बनेगा। सबसे पहले यहाँ पर वो राइट साइड में ऊपर में जो नंबर है सिक्स, ये सिक्स से नीचे का नंबर ये टू को माइनस करेंगे तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, फोर हो जाएगा। अभी देखिए ये फोर के साथ हम अगर मल्टीप्लाइड बाई फोर करेंगे तो यहाँ पर सिक्सटीन हो जाएगा लेफ्ट साइड का नंबर। ठीक है, समझ में आ रहा है। सेकंड फिगर में भी सेम करना है, फाइव से ये फोर को माइनस करना है, five minus four is equal to one हो जाएगा। वन के साथ मल्टीप्लाइड बाई फोर करेंगे तो यहाँ पर फोर हो जाएगा नंबर। ठीक है, तो अभी क्वेश्चन मार्क की जगह क्या होगा, देखिए पहले एट से फाइव को माइनस करना है, eight minus five is equal to three होता है, थ्री के साथ मल्टीप्लाइड बाई फोर करेंगे तो ट्वेल्व हो जाएगा। तो मतलब क्वेश्चन मार्क की जगह यहाँ पर ट्वेल्व हो जाएगा करेक्ट आंसर। ठीक है, समझ में आ गया। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं। इस क्वेश्चन को देखिए, यहाँ पर क्वेश्चन मार्क की जगह कौन सा नंबर आएगा। इस क्वेश्चन को हम कॉलम वाइज सॉल्व करेंगे। फर्स्ट कॉलम में 64, 25, 81, ये तीनों नंबर ही देखिए यहाँ पर परफेक्ट स्क्वायर नंबर है। इसका मतलब यहाँ पर क्या करना है, ये जो 64 है ऊपर में 64 का स्क्वायर रूट करेंगे तो 8 हो जाएगा। उसके बाद 25 का अगर स्क्वायर रूट करेंगे तो 5 हो जाएगा एंड 81 का अगर स्क्वायर रूट कर देंगे तो 9 हो जाएगा। देखिए 8 plus five plus nine is equal to twenty two होता है नीचे का नंबर। ठीक है, समझ में आ रहा है। सेकंड कॉलम में भी सेम करना है। देखिए 100 का अगर स्क्वायर रूट करेंगे तो 10 हो जाएगा, 169 का स्क्वायर रूट करेंगे तो 13 हो जाएगा, उसके बाद 196 का स्क्वायर रूट कर देंगे तो 14 हो जाएगा। इन नंबर्स को अगर जोड़ेंगे तो यहाँ पर देखिए 37 आ जाएगा नीचे का नंबर। तो अभी क्वेश्चन मार्क का जगह आंसर क्या आएगा, देखिए यहाँ पर 144 का स्क्वायर रूट करना है, 144 का स्क्वायर रूट करेंगे तो 12 हो जाएगा, उसके बाद 1 का स्क्वायर रूट 1 ही होता है एंड देन 256 का स्क्वायर रूट करेंगे तो 16 हो जाएगा। इन नंबर्स को हम अगर जोड़ेंगे तो 29 हो जाएगा। तो मतलब क्वेश्चन मार्क की जगह यहाँ पर 29 हो जाएगा करेक्ट आंसर। ठीक है, तो ऑप्शन डी हो जाएगा करेक्ट आंसर। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं। इस क्वेश्चन को देखिए, यहाँ पर एक number analogy है। यहाँ पर क्वेश्चन मार्क की जगह कौन सा नंबर आएगा। इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए 16 के साथ 69 का जो रिलेशन होगा, इस साइड पे 31 के साथ 144 का भी वही रिलेशन होगा एंड 24 के साथ क्वेश्चन मार्क की जगह जो नंबर आएगा उसका भी सेम रिलेशन होगा। देखिए यहाँ पर 16 के साथ 69 का रिलेशन क्या बनेगा, देखिए 16 मल्टीप्लाइड बाई 4 करेंगे तो यहाँ पर 64 होता है, इसके साथ प्लस फाइव कर देंगे तो 69 हो जाएगा।
नेक्स्ट नंबर इस साइड पे भी सेम करेंगे। देखिए 31 multiplied by four is equal to 124 होता है, उसके साथ प्लस फाइव करेंगे तो यहाँ पर 129 हो जाएगा। लेकिन 144 है, इसका मतलब ये रिलेशन नहीं होगा। तो रिलेशन क्या बनेगा, देखिए यहाँ पर क्या करना है, 16 मल्टीप्लाइड बाई 5 करेंगे तो यहाँ पर 80 हो जाएगा। 80 से हम अगर माइनस इलेवन कर देंगे तो 69 हो जाएगा नेक्स्ट नंबर। ठीक है, समझ में आ रहा है। इस साइड पे भी अभी सेम करेंगे, 31 multiplied by five is equal to one fifty five होता है। 155 से अगर माइनस इलेवन कर देंगे तो 144 हो जाएगा नेक्स्ट नंबर। ठीक है, समझ में आ रहा है। तो मतलब क्वेश्चन मार्क की जगह क्या होगा, देखिए सेम हो जाएगा, 24 multiplied by five is equal to 120 होता है। 120 से माइनस इलेवन करना पड़ेगा तो यहाँ पर हो जाएगा 109। तो मतलब क्वेश्चन मार्क की जगह 109 हो जाएगा करेक्ट आंसर। ठीक है, समझ में आ गया। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं। देखिए यहाँ पर क्वेश्चन मार्क की जगह कौन सा नंबर आएगा, इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए 3104 के साथ 64 का जो रिलेशन होगा, इस साइड पे 4401 के साथ क्वेश्चन मार्क की जगह जो नंबर आएगा उसका भी सेम रिलेशन होगा। देखिए यहाँ पर 3104 के साथ 64 का रिलेशन क्या बनेगा, सबसे पहले 3104 का चारों डिजिट्स को आपस में जोड़ना है, मतलब 3 प्लस 1 प्लस 0 प्लस 4, इन नंबर्स को हम अगर जोड़ेंगे तो देखिए यहाँ पर 8 होता है। अभी 8 का अगर स्क्वायर कर देंगे तो 64 हो जाएगा नेक्स्ट नंबर। ठीक है, समझ में आ रहा है। इस साइड पे भी सेम करना है। देखिए यहाँ पर 4401 का चारों डिजिट्स को आपस में जोड़ना है, मतलब 4 प्लस 4 प्लस 0 प्लस 1, इन नंबर्स को जोड़ेंगे तो 9 हो जाएगा। देखिए 9 का अगर स्क्वायर करेंगे तो यहाँ पर 81 आ जाएगा, तो मतलब क्वेश्चन मार्क की जगह 81 हो जाएगा करेक्ट आंसर। ठीक है, समझ में आ गया। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं। इस क्वेश्चन को देखिए, एक सर्टेन कोड लैंग्वेज में अगर वाटर इज लिक्विड का कोड है 295, ऑयल इज लिक्विड का कोड है 549, ऑयल ऑन वाटर का कोड है 824। तो यहाँ पर ऑन का कोड पूछा गया है। सबसे पहले यहाँ पर ऑन कहाँ पर है, देखिए लास्ट सेंटेंस में ऑन है, तो इसको हम अंडरलाइन करके रखेंगे। उसके आगे यहाँ पर ऑयल का कोड को ढूंढेंगे। देखिए ऑयल लास्ट सेंटेंस में है एंड सेकंड सेंटेंस में है, तो ये दोनों सेंटेंस का कोड में एक कॉमन नंबर होगा और कॉमन कोड होगा, वही होगा ऑयल का कोड। तो देखिए यहाँ पर 4 है, यहाँ पर भी देखिए 4 है, तो ऑयल का कोड हो जाएगा 4। ठीक है, समझ में आ रहा है। उसके बाद यहाँ पर ऑन के बाद वाटर का कोड को ढूंढेंगे। वाटर देखिए लास्ट सेंटेंस में है एंड फर्स्ट सेंटेंस में है, तो लास्ट एंड फर्स्ट ये दोनों सेंटेंस का कोड में एक कॉमन नंबर होगा और कॉमन कोड होगा, वही हो जाएगा वाटर का कोड। ठीक है, तो देखिए यहाँ पर 2 है, यहाँ पर भी देखिए 2 है, तो इसका मतलब वाटर का कोड हो जाएगा 2। ठीक है, समझ में आ रहा है। तो अभी यहाँ पर बाकी है ऑन, तो कोड में बाकी है 8, तो ऑन का कोड हो जाएगा 8 करेक्ट आंसर। ठीक है, समझ में आ गया। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं। इस क्वेश्चन को देखिए, यहाँ पर क्वेश्चन मार्क की जगह कौन सा नंबर आएगा। इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए हम इसको रो वाइज सॉल्व करेंगे। फर्स्ट रो में यहाँ पर देखिए 67, 25 एंड 101 है, तो इन तीनों नंबर्स के अंदर रिलेशन क्या बनेगा। देखिए सबसे पहले 67 जो है ये 67 के साथ मल्टीप्लाइड बाई 3 कर देंगे तो यहाँ पर हो जाएगा 201, ठीक है। उसके बाद ये जो 25 है ये 25 के साथ मल्टीप्लाइड बाई 4 करेंगे तो यहाँ पर 100 हो जाएगा। देखिए 201 से अगर ये 100 को माइनस करेंगे तो 101 आ जाएगा नेक्स्ट नंबर, ठीक है, समझ में आ रहा है। सेकेंड रो में भी सेम हो जाएगा। 55 के साथ मल्टीप्लाइड बाई 3 करना है तो 165 होता है। उसके बाद ये जो 17 है 17 के साथ मल्टीप्लाइड बाई 4 कर देंगे तो यहाँ पर सॉरी 68 हो जाएगा, ठीक है, समझ में आ रहा है। तो देखिए 165 से अगर 68 को माइनस कर देंगे तो यहाँ पर 97 हो जाएगा नेक्स्ट नंबर, ठीक है। तो अभी क्वेश्चन मार्क की जगह क्या होगा, देखिए यहाँ पर 45 के साथ मल्टीप्लाइड बाई 3 करना है तो 135 होता है। उसके बाद यहाँ पर ये जो 19 है 19 के साथ मल्टीप्लाइड बाई 4 करना है तो 76 हो जाएगा। 135 से अगर ये 76 को माइनस करेंगे तो यहाँ पर हो जाएगा 9, यहाँ पर 5, तो मतलब क्वेश्चन मार्क की जगह 59 हो जाएगा करेक्ट आंसर, ठीक है, समझ में आ गया। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं। देखिए एक सर्टेन कोड लैंग्वेज में अगर टच का कोड 68 है तो एरर का कोड क्या होगा, वही पूछा गया है क्वेश्चन में। इस क्वेश्चन को सॉल्व कैसे करना है, देखिए टच का कोड 68 कैसे आएगा। देखिए यहाँ पर टच को लिख लेंगे कैपिटल लेटर में TOUCH, ठीक है। न्यूमेरिकल ऑर्डर में अगर लेटर्स को रिवर्स में लिखा जाए R E V E R S E, reverse में अगर लिखा जाए तो यहाँ पर टी का प्लेस वैल्यू कितना है, टी का प्लेस वैल्यू है 20, ठीक है। तो रिवर्स ऑर्डर में टी कितना नंबर में आएगा, यहाँ पर 27 से ये 20 को माइनस करना है तो 7 नंबर में आ जाएगा टी, ठीक है। तो यहाँ पर 7 हो जाएगा। उसके बाद ओ कितना नंबर में आता है, ओ आ जाएगा रिवर्स ऑर्डर में ट्वेल्व, ट्वेल्थ नंबर में। उसके बाद यू कितना नंबर में आएगा, यू आ जाएगा रिवर्स ऑर्डर में 6 नंबर में। उसके बाद सी आ जाएगा ट्वेंटी फोर्थ नंबर में, याद रखना है रिवर्स ऑर्डर में, ठीक है। उसके बाद एच रिवर्स ऑर्डर में कितना नंबर में आएगा, यहाँ पर 19 नंबर में आ जाएगा, ठीक है। तो देखिए इन नंबर्स को हम अगर जोड़ेंगे तो यहाँ पर 68 हो जाएगा, ठीक है। टच का कोड समझ में आ रहा है, टच का कोड इस तरीके से आएगा। तो इस साइड पे एरर का कोड क्या होगा, अभी ई आर आर ओ आर को लिखना है। ई रिवर्स ऑर्डर में कितना नंबर में आएगा, ट्वेंटी सेकेंड नंबर में। उसके बाद आर आ जाएगा नाइन्थ नंबर में, उसके बाद फिर से आर है, उसके बाद ओ आ जाएगा ट्वेल्थ नंबर में एंड उसके बाद आर है मतलब 9 हो जाएगा। तो इन नंबर्स को अगर जोड़ेंगे तो यहाँ पर देखिए twenty seven plus twelve thirty nine plus twenty two मतलब 61 हो जाएगा। तो मतलब एरर का कोड हो जाएगा 61 करेक्ट आंसर, ठीक है, समझ में आ गया। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं। इस क्वेश्चन को देखिए, यहाँ पर एक डायरेक्शन का क्वेश्चन है। यहाँ पर बोला गया है कि मैं नॉर्थ की तरफ देख रहा हूँ। तो यहाँ पर इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए सबसे पहले डायरेक्शन को ड्रॉ कर लेना है। ऊपर की तरफ नॉर्थ होता है, ये साइड पे ईस्ट होता है, नीचे की तरफ साउथ होता है, ये साइड पे वेस्ट होता है। मैं नॉर्थ की तरफ देख रहा हूँ, इसका मतलब मैं यहाँ पर अगर बैठा हूँ तो मेरा फेस है नॉर्थ की तरफ, ठीक है। उसके बाद 90 डिग्री क्लॉकवाइज टर्न लिया हूँ, इसका मतलब नॉर्थ की तरफ अगर मेरा फेस है तो मैं 90 डिग्री टर्न लेने के बाद अभी किस डायरेक्शन में देख रहा हूँ, ये डायरेक्शन में, मतलब ये डायरेक्शन, ये डायरेक्शन कौन सा डायरेक्शन है, ये ईस्ट की तरफ, ठीक है, 90 डिग्री है ये। उसके बाद मैंने 135 डिग्री सेम डायरेक्शन में घुमाए है, इसका मतलब यहाँ से मैं 135 डिग्री, मतलब यहाँ से यहाँ तक 90 डिग्री है, उसके बाद 45 डिग्री, मतलब ये डायरेक्शन में अभी मैं देख रहा हूँ, ठीक है। तो ये डायरेक्शन कौन सा डायरेक्शन है उसको बाद में समझेंगे। देखिए उसके बाद मैंने 270 डिग्री एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में घूम गया हूँ, इसका मतलब यहाँ से 270 डिग्री एंटी क्लॉकवाइज, मतलब ये उल्टा डायरेक्शन में मैं घूम गया हूँ। इसका मतलब देखिए यहाँ से यहाँ तक, यहाँ से यहाँ तक 90 डिग्री, यहाँ से यहाँ तक 90 डिग्री, मतलब 180 हो गया इसका उल्टा, ठीक है, 180 हो गया और 90, इसका मतलब ये डायरेक्शन हो जाएगा, ठीक है, समझ में आ रहा है। तो अभी क्वेश्चन में पूछा गया है कि मैं किस डायरेक्शन में अभी देख रहा हूँ, तो ये डायरेक्शन कौन सा डायरेक्शन है, ये डायरेक्शन वेस्ट है एंड ऊपर की तरफ नॉर्थ है, वेस्ट एंड नॉर्थ के मिडिल में मतलब नॉर्थ वेस्ट हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट आंसर, ठीक है, समझ में आ गया। इस वीडियो में किसी भी क्वेश्चन को अगर समझने में कोई दिक्कत हो तो आप जरूर कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए, मैं कोशिश करूंगा उस क्वेश्चन को आपको फिर से समझने का। वीडियो को अच्छा लगा तो जरूर लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिएगा। नेक्स्ट टाइम इस टाइप का और भी वीडियो लाने की कोशिश करूंगा। आज के लिए इतने ही, फिर मिलेंगे।